जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। दोस्तों, आप सभी को नए साल की शुभकामनाएं। आप सभी के लिए और आपके परिवार के लिए नया साल अच्छा स्वास्थ्य, सुख समृद्धि और खुशियां लेकर आए, यही मैं ईश्वर से कामना करता हूं, ईश्वर से प्रार्थना करता हूं। दोस्तों, नए साल की शुरुआत बेहद सनसनीखेज हुई है। गांडेय से, गिरिडीह जिले के गांडेय विधानसभा क्षेत्र से Jharkhand Mukti Morcha के विधायक डॉक्टर सरफराज अहमद ने इस्तीफा दे दिया है। विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने उनका इस्तीफा मंजूर कर लिया है और विधानसभा के प्रभारी सचिव ने इससे संबंधित अधिसूचना नोटिफिकेशन जारी कर दी है। यानी गांडेय विधानसभा सीट जो गिरिडीह जिले में पड़ती है, खाली हो गई है। हेमंत सरकार के चार साल उनतीस दिसंबर 2023 को पूरे हुए थे। एक जनवरी 2024 को साल के पहले दिन डॉक्टर सरफराज अहमद के इस्तीफे की खबर आई। Hemant Soren सरकार का एक साल का कार्यकाल अभी बचा हुआ है। ऐसे में डॉक्टर सरफराज के इस्तीफे के बाद राज्य में नेतृत्व परिवर्तन की अटकलें तेज हो गई हैं। Saryu Roy, विधायक Saryu Roy ने तो कयास के नाम पर बड़ी बात कह दी है। दोस्तों, Saryu Roy एक ऐसे नेता हैं जिन पर मीडिया कर्मी खबरों के लिए या खबरों की पुष्टि के लिए बहुत हद तक निर्भर रहते हैं। वे आमतौर पर हल्के बयान या अटकलबाजियां नहीं करते हैं, लेकिन आज सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर उन्होंने एक ट्वीट किया है और इसे अपना कयास बताया है। बात लेकिन गंभीर कही है। Saryu Roy ने कहा है कि खालिस कयास है, जल्द होने की संभावना है। Jharkhand में सत्ता बदलेगी तो नवागंतुक के लिए गिरिडीह जिला की गांडेय विधानसभा सीट खाली होगी। गांडेय वाले सज्जन मित्र Rajya sabha को सुशोभित करेंगे। ईश्वर से प्रार्थना कि नववर्ष में जो भी हो, राज्य, जनता, राजनीति के लिए शुभ हो। सभी को शुभकामनाएं। इसके बाद अगले ट्वीट में Saryu Roy लिखते हैं कि सब ठीक रहा तो गांडेय विधानसभा का उपचुनाव लोकसभा चुनाव के साथ हो सकता है, पर उसके पहले संभावित गैर विधायक मुख्यमंत्री को विधानसभा पटल पर बहुमत साबित करना होगा। यह अग्नि परीक्षा सरल नहीं होगी। फिर वैकल्पिक सरकार बनेगी या राष्ट्रपति शासन लगेगा या लोकसभा विधानसभा के चुनाव साथ होंगे। ये Saryu Roy ने ट्वीट किया है। तो कयास के नाम पर Saryu Roy ने बड़ी सीरियस बात कर दी है। उन्होंने उपचुनाव के साथ-साथ राष्ट्रपति शासन की भी संभावना जता दी है और साथ-साथ उन्होंने ये भी संभावना जता दी है कि लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ हो सकते हैं। ये कोई सरल बात नहीं है और ये काफी दिनों से ये चर्चा चल रही है भाजपा के अंदर।
गोड्डा के सांसद Nishikant Dubey पहले भी एक दो मर्तबा कह चुके हैं कि Jharkhand के विधानसभा चुनाव लोकसभा चुनाव के साथ होंगे। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी अलग अलग मौकों पर अलग अलग अवसरों पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से ये मांग कर चुके हैं कि मुख्यमंत्री Hemant Soren कानून का पालन नहीं कर रहे हैं, जांच एजेंसियों को कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं, इसलिए उनकी सरकार को उनको बर्खास्त कर दिया जाना चाहिए। तो Saryu Roy के इस ट्वीट में भले ही उन्होंने कयास के नाम पर ये ट्वीट किए हों, लेकिन इसमें बड़ी प्रबल संभावना इस बात की भी दिखाई दे रही है। डॉक्टर सरफराज अहमद Rajya sabha जाएंगे, गांडेय सीट में कोई गैर विधायक चुनाव लड़ेगा, उनको बहुमत साबित करना पड़ेगा, अग्नि परीक्षा होगी, फिर राष्ट्रपति शासन लगेगा और लोकसभा के साथ साथ Jharkhand Vidhan Sabha के चुनाव होंगे। ये एक ऐसी उन्होंने कुछ लाइनों में ये बात कह दी है जो आने वाले समय में Jharkhand में ये संभावनाएं हो सकती हैं, इन पर चर्चा जरूर होगी। और साल के पहले दिन इतना बड़ा राजनीतिक धमाका जो है, पहले दिन से बवाल शुरू हो गया है। अब इस पर क्या-क्या हो सकता है, इस पर चर्चा करेंगे, लेकिन पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए और वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि इसमें जितनी संभावनाओं की चर्चा है उतनी संभावनाएं, इतना लंबा वीडियो और इतनी तरह की बातें आपको शायद ही एक जगह कहीं देखने के लिए मिलेंगी। तो वीडियो को आग्रह है कि पूरा देखिएगा। दोस्तों, Saryu Roy ने अपने ट्वीट में संभावित गैर विधायक का जिक्र किया है, लेकिन भाजपा के मुखर सांसद डॉक्टर Nishikant Dubey ने इस संभावित गैर विधायक का नाम भी स्पष्ट कर दिया है। Nishikant Dubey लिखते हैं, Jharkhand के गांडेय विधायक सरफराज अहमद ने विधानसभा से इस्तीफा दिया, इस्तीफा स्वीकार हुआ। Hemant Soren जी मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देंगे। Jharkhand की अगली मुख्यमंत्री उनकी पत्नी Kalpana Soren जी होंगी। नया साल सोरेन परिवार के लिए कष्टदायक, ये उनका ट्वीट है। तो Nishikant Dubey ने इसमें तीन बातें कही हैं। पहली बात कि Hemant Soren इस्तीफा देंगे, दूसरी बात कि Jharkhand की अगली मुख्यमंत्री उनकी पत्नी Kalpana Soren जी होंगी, लेकिन तीसरी बात, अगला साल या नया साल सोरेन परिवार के लिए कष्टदायक। Nishikant Dubey ने जो बात कही, Saryu Roy ने इसी बात को उनसे पहले कयास के नाम पे कह दिया, अटकल के नाम पे बता दिया, लेकिन Saryu Roy अपनी आदत जो उनकी है उसके अनुसार इशारों इशारों में बोले। सरफराज अहमद पुराने कांग्रेसी रहे हैं, बिहार के जमाने के धाकड़ दिग्गज नेता रहे हैं, बिहार प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं और Saryu Roy से उनका पुराना परिचय है। तो Saryu Roy के पास डॉक्टर Nishikant Dubey से ज्यादा जानकारी होगी, यह पक्के तौर पर माना जा सकता है। और यह बात भी पक्की है कि सरफराज अहमद ने इस्तीफा दिया ताकि Kalpana Soren, जो मुख्यमंत्री Hemant Soren की पत्नी हैं, वहां से चुनाव लड़ सकें। लेकिन अब भी इसमें कुछ सवाल हैं।
जिनका जवाब जानना जरूरी है। पहला सवाल कि Hemant Soren आखिर इस्तीफा क्यों देंगे? दूसरा सवाल कि डॉक्टर सरफराज अहमद ही क्यों? तीसरा सवाल कि गांडेय विधानसभा क्षेत्र ही क्यों? और चौथा सवाल जो Nishikant Dubey उठा रहे हैं कि चूंकि Hemant Soren सरकार का कार्यकाल अब एक साल से कम बच गया है, तो गांडेय में चुनाव हो सकता है कि नहीं। और सबसे आखिर में चर्चा इस बात पर होगी कि अगर नेतृत्व परिवर्तन होता है तो क्या Jharkhand Mukti Morcha तब भी एक रह पाएगा या बिखर जाएगा। दोस्तों, पहले वाले सवाल पर आते हैं, Hemant Soren इस्तीफा क्यों देंगे? इसलिए देंगे क्योंकि उन्हें इस्तीफा देना पड़ सकता है, ऐसी नौबत आ सकती है और यह नौबत तब आ सकती है जब ED उनकी गिरफ्तारी के लिए वारंट हासिल कर लेता है। ऐसी हालत में Hemant Soren को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। दोस्तों, 29 नवंबर 2023 को ED ने मुख्यमंत्री Hemant Soren को नोटिस दिया था। पूछा था कि आपसे बड़गाई अंचल के राजस्व कर्मी भानु प्रताप प्रसाद के यहाँ छापामारी में मिले दस्तावेजों के सिलसिले में पूछताछ करनी है। ED ने समन में मुख्यमंत्री Hemant Soren को लिखा है कि छह समन जारी करने पर भी आपकी ओर से निराधार कारण बताया गया और आप ED कार्यालय में उपस्थित नहीं हुए, इस वजह से अनुसंधान में बाधा आ रही है। आप जानबूझकर इस मामले की जांच से बच रहे हैं और समन की अवहेलना कर रहे हैं। अगर अब जानबूझकर समन की अवहेलना की जाती है तो ED के पास पीएमएलए यानी prevention of money laundering act की धारा के तहत उचित कार्रवाई करने का अधिकार है। 29 दिसंबर को भेजे गए समन का जवाब 31 दिसंबर तक Hemant Soren को देना था। ED ने सिर्फ दो दिन का समय दिया था, लेकिन जवाब अब तक नहीं दिया गया है। सूत्रों का कहना है कि मुख्यमंत्री Hemant Soren की ओर से कोई जवाब ED को नहीं दिया जाएगा। वे अब ED की किसी भी संभावित कार्रवाई का सामना करेंगे। ED के सामने अब Hemant Soren एक चुनौती की तरह सीना तान कर खड़े हो गए हैं कि आओ गिरफ्तार करना है तो कर लो। Hemant Soren और उनके सलाहकारों का मानना है कि अगर ED उनको गिरफ्तार कर लेता है तो लोकसभा के चुनाव में और उसके बाद विधानसभा के चुनावों में Hemant Soren को, JMM को, महागठबंधन को भारी जनसमर्थन मिलेगा और BJP की दुर्गति हो जाएगी। तो ये था पहला सवाल का जवाब। अब आते हैं दूसरे सवाल पर कि सरफराज ही क्यों, और इसमें तीसरा सवाल भी मिला लेते हैं कि गांडेय विधानसभा ही क्यों, क्योंकि वह तो सामान्य सीट है। Kalpana Soren के लिए कोई एसटी रिजर्व सीट भी चुनी जा सकती थी। तो इसका जवाब है दोस्तों कि सरफराज अहमद इसलिए क्योंकि गांडेय विधानसभा क्षेत्र में मुस्लिम वोटरों की संख्या करीब साठ हजार है और इसके साथ ही पैंतीस हजार के आसपास ट्राइबल वोटर भी हैं। तो Jharkhand Mukti Morcha के पास पचानवे हजार की बढ़त पहले दिन से होगी अगर वहां उपचुनाव होता है।
तो अब सवाल है कि डॉक्टर सरफराज को इसके बदले क्या मिलेगा अगर उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तो अंदर खाने से जो खबर आ रही है कि सरफराज जी को पार्टी ने कुछ दे दिया है और कुछ देने का वादा भी है। क्या दिया है वह तो राज की बात है, लेकिन वादा Rajya sabha सीट का है। लोकसभा के चुनाव के पहले Jharkhand में Rajya sabha की दो सीटों के लिए चुनाव होने हैं। 23 मार्च 2018 को Rajya sabha की दो सीटों के लिए चुनाव हुआ था। भारतीय जनता पार्टी के समीर उरांव और कांग्रेस के धीरज साहू सांसद चुने गए थे। तो यानी उनका कार्यकाल 22 मार्च 2024 को खत्म हो जाएगा और इसके पहले Jharkhand की Rajya sabha की दो सीटों के लिए चुनाव हो जाएंगे। और Jharkhand Mukti Morcha ने उनसे वादा किया है कि सरफराज अहमद को Rajya sabha भेजा जाएगा, तो Rajya sabha चले जाएंगे सरफराज अहमद और अगले छह साल तक सांसद का सुख भोगेंगे। 27 दिसंबर को Jharkhand Vidhan Sabha का गठन हुआ था। इस्तीफा सरफराज अहमद ने 25 दिसंबर की तारीख से दिया, यानी पांचवीं Jharkhand Vidhan Sabha में चार साल पूरे करने पर वे पेंशन के भी हकदार हो गए। तो अब सांसद का वेतन अलग मिलेगा, पेंशन अलग मिलेगी। डॉक्टर सरफराज अहमद को एक बड़ा फायदा इससे यह होगा कि उनके बाल बच्चे समेत परिवार के ज्यादातर सदस्य विदेशों में रहते हैं। Rajya sabha सांसद के नाते उनके लिए क्षेत्र में रहने की बाध्यता भी नहीं रह जाएगी। दिल्ली में रहकर वे अपने परिवार के करीब रह सकेंगे। क्योंकि सरफराज को बड़ी जगह मिलेगी तो मुसलमान भी नाराज नहीं होंगे और कांग्रेस को भी कोई आपत्ति नहीं होगी, क्योंकि इसकी भरपाई लोकसभा सीटों के बंटवारे में कर ली जाएगी। और सबसे बड़ी बात यह कि सरफराज अहमद इस त्याग के कारण Jharkhand Mukti Morcha के स्थायी विश्वास पात्र बन जाएंगे और Rajya sabha में महुआ मांझी जैसी विदुषी महिला और सरफराज अहमद जैसे अनुभवी सांसद की जोड़ी भी खूब जमेगी। तो ये था दूसरे और तीसरे सवाल का जवाब। दोस्तों, अब इस सवाल पर आते हैं कि Kalpana Soren अगर लड़ती हैं तो गांडेय की सामान्य सीट से ही क्यों, किसी ट्राइबल सीट से क्यों नहीं? तो जवाब है कि Kalpana Soren आदिवासी तो हैं, लेकिन उनका पैतृक राज्य ओडिशा है। किसी भी आरक्षित श्रेणी का व्यक्ति अपने मूल राज्य में ही आरक्षण का पात्र हो सकता है। अगर Kalpana Soren को ट्राइबल सीट से लड़ाया जाता तो उनके उड़ीसा मूल को लेकर नामांकन खारिज करने के लिए, उन्हें चुनाव लड़ने से अयोग्य साबित करने के लिए भाजपा चुनाव आयोग जा सकती थी। इसलिए गांडेय की जनरल सीट को चुना गया। मुस्लिम बहुल और पर्याप्त आदिवासी वोटों के साथ कल्पना CM के रूप में चुनाव अगर लड़ेंगी वहां से तो आसानी से जीत जाएंगी, ऐसा Jharkhand Mukti Morcha के रणनीतिकारों का मानना है। तो अब आते हैं उस सवाल पर जो गोड्डा के सांसद डॉक्टर Nishikant Dubey उठा रहे हैं।
दुबे जी का कहना है कि Jharkhand के राज्यपाल को कानूनी सलाह लेनी चाहिए। Jharkhand Vidhan Sabha का गठन 27 दिसंबर 2019 को हुआ। सरफराज अहमद का इस्तीफा 31 दिसंबर को हुआ। एक साल से कम समय में चुनाव नहीं हो सकता। तो इसका जवाब लोग ये दे रहे हैं कि सांसद के पास पर्याप्त जानकारी का अभाव है। सरफराज अहमद का इस्तीफा पूरी तैयारी के साथ कराया गया है। उन्होंने 25 दिसंबर की तारीख से अपना इस्तीफा दिया था, इसलिए सरकार का कार्यकाल एक साल से ज्यादा रहते ही उन्होंने इस्तीफा दे दिया। हालांकि विधानसभा ने जो उनका इस्तीफा स्वीकार करते हुए जो सीट खाली रहने का जो समय दिया है वो इकतीस दिसंबर 2023 से है। हालांकि Nishikant Dubey ने भी इस पर अपनी बात रखी है। उन्होंने एक्स पर लिखा है कि काटोल विधानसभा पर मुंबई हाईकोर्ट के फैसले के अनुसार अब गांडेय में चुनाव नहीं हो सकता। काटोल विधानसभा जब महाराष्ट्र में खाली हुई तब विधानसभा का कार्यकाल एक साल पचास दिन बचा हुआ था। राज्यपाल महोदय, यदि Kalpana Soren जी कहीं से विधायक नहीं बन सकती हैं तो मुख्यमंत्री कैसे बनेंगी? कांग्रेस Jharkhand को चरागाह बनाने की कोशिश कर रही है, ऐसा Nishikant Dubey ने लिखा है। लेकिन जानकार कहते हैं कि किसी दूसरे राज्य के हाईकोर्ट का फैसला उसी राज्य या राज्यों पर लागू हो सकता है जहां संबंधित हाईकोर्ट का क्षेत्राधिकार यानी जुरिस्डिक्शन हो। इसलिए Jharkhand के मामले में मुंबई हाईकोर्ट का फैसला नजीर नहीं बन सकता। गांडेय सीट पर चुनाव आयोग को लोकसभा के चुनाव के साथ उपचुनाव कराना पड़ेगा। तो ये जानकारों की बात है। तो दोस्तों, हमने हर परिस्थिति की बात कर ली। अब आते हैं इस सवाल पर कि अगर Hemant Soren जेल चले जाते हैं तो क्या चार बार की विधायक और CM की भाभी सीता सोरेन और Hemant Soren के छोटे भाई बसंत सोरेन आसानी से मान जाएंगे Kalpana Soren के नाम पर? क्या JMM में टूट नहीं हो जाएगी? तो इसका जवाब है कि इसकी संभावना कम है। Hemant Soren Jharkhand Mukti Morcha के कार्यकारी अध्यक्ष हैं और अध्यक्ष अभी भी गुरुजी यानी शिबू सोरेन हैं। बाबा के नाम पर परिवार और JMM दोनों एकजुट रहेंगे और उनके आदेश पर Kalpana Soren को CM स्वीकार कर लिया जाएगा। सीता सोरेन को दुमका की लोकसभा सीट दे दी जाएगी और उनकी बेटी को जामा की परंपरागत सीट देकर सीता को मनाया जा सकता है, ऐसा जानकारों का कहना है। दोस्तों, एक संभावना और है जो रह गई थी। एक संभावना उस लिफाफे की भी बताई जा रही है जो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में चुनाव आयोग की तरफ से राजभवन को भेजा गया है और इसकी चर्चा राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कुछ दिन पहले पत्रकारों से की थी। वह मामला था कि CM Hemant Soren ने अपने और अपनी पत्नी और अपने परिवार के दूसरे लोगों के नाम खदान की लीज आवंटित करा ली थी।
इस मामले को लेकर एक याचिका Jharkhand हाईकोर्ट में दायर की गई थी, पीआईएल दायर किया गया था और चुनाव आयोग को उसकी शिकायत की गई थी। चुनाव आयोग ने अपना मंतव्य राजभवन को भेज दिया था। लेकिन कुछ दिन पहले जो याचिका दाखिल की गई थी, पीआईएल दाखिल किया गया था Jharkhand हाईकोर्ट में, Jharkhand हाईकोर्ट ने उस याचिका को खारिज कर दिया, कहा कि यह मामला सुनवाई के लायक नहीं है। तो जब कोर्ट ने ही इस मामले को खारिज कर दिया तो लिफाफा अप्रासंगिक हो गया है। दूसरी बात यह कि विधायक के रूप में अगर Hemant Soren को अयोग्य कर दिया जाता है तो वह दोबारा मुख्यमंत्री की शपथ लेने के लिए राज्यपाल को कह सकते हैं और छह महीने के अंदर अपनी पुरानी सीट यानी बरहेट से चुनाव लड़कर वापस आ सकते हैं। इसके लिए गांडेय सीट को खाली कराने की कोई जरूरत ही नहीं थी, इसलिए लिफाफे वाली थ्योरी में बहुत दम नहीं दिखाई देता। तो दोस्तों, ये तो थी डॉक्टर सरफराज अहमद के इस्तीफे और उसके बाद की संभावित परिस्थितियों में क्या हो सकता है उसकी बात। अब सबकी नजरें ED की तरफ हैं। Jharkhand की राजनीति में साल 2024 का पहला दिन ही नाटकीयता के साथ शुरू हुआ है। इसका क्लाइमैक्स क्या होगा? क्या Hemant Soren गिरफ्तार होंगे? क्या Kalpana Soren राबड़ी देवी की तरह पति की गद्दी संभालेंगी? ये सब आने वाले कुछ दिनों में साफ हो जाएगा। 2024 की ओपनिंग धांसू हुई है, सस्पेंस बरकरार है और क्लाइमेक्स जबरदस्त होगा, इसकी गारंटी है। बस दिल थाम कर बैठिए, मैं आपको बताता रहूंगा। ये वीडियो कैसा लगा इस पर अपना कमेंट जरूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। नए साल की एक बार फिर से बधाई लीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।